हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो गाइस आज यहाँ पे जो रीडिंग मैं करने जा रही हूँ उसका टॉपिक है who wants to contact you and why. कौन ऐसा इंसान है, कौन ऐसा बंदा या बंदी है जो कि आपके साथ कांटेक्ट करना चाहता है, आपको कॉल करना चाहता है, टेक्स्ट करना चाहता है या फिर पर्सनली आके आपके साथ मिलना चाहता है एंड वो ऐसा क्यों करना चाहता है, इसके पीछे उसका रियल इंटेंशन क्या है, वो रीज़न, वो कारण क्या है, वही हम जानेंगे आज इस रीडिंग में। ठीक है गाइस, तो ये जो रीडिंग यहाँ पे मैं करने जा रही हूँ ये Timeless है, general reading भी है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। और गाइस मेरे जितने भी रीडिंग होते हैं ना सारे ही Timeless होते हैं और general reading भी होते हैं, तो आप लोग जब भी चाहो मेरी जिस भी रीडिंग को रेफ़र कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर प्रॉब्लम्स और गाइस आप लोगों को आपका सोल्यूशन मिल जाएगा। और मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है और आगे भी रहेगी, तो आप लोग भी थोड़ा सपोर्ट दिखाना और जितना ज़्यादा हो सके ना आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइस, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और मैं भी ढेर सारे न्यू न्यू टॉपिक्स के ऊपर रीडिंग्स कर पाऊँगी एंड आप लोगों की लाइफ में एक छोटी सी प्यारी सी हेल्प ला पाऊँगी गाइस। तो अभी तो पहले कार्ड्स देखते हैं और जानते हैं कि वो बंदा या बंदी कौन है जो आपको कांटेक्ट करना चाहते हैं और ऐसा वो क्यों करना चाहते हैं। और गाइस रीडिंग के अंत में आप एक क्वेश्चन सोचना एंड उसका सवाल का उत्तर मैं हाँ या ना के तौर पे ज़रूर दूंगी, ठीक है। तो गाइस पहला कार्ड जो आया हुआ है वो है विक्टिम का। तो ये जो भी बंदा या बंदी है जो कि आपको डेस्परेटली आपके पास आना चाहते हैं, आपसे बातचीत करना चाहते हैं, वो आपको, आपको एक विक्टिम के तौर पे देखते हैं। उन्हें ऐसा लगता है जैसे कि आपके साथ कुछ गलत हुआ है या फिर इस इंसान ने आपके साथ कभी भी किसी भी तरीके का गलत करा होगा। वो सोचते हैं कि आप बहुत ही ज़्यादा काइंड हार्टेड पर्सन हो, बहुत ही ज़्यादा अच्छे एंड सच्चे इंसान हो, आपके साथ गलत नहीं होना चाहिए। ऐसा उनको अभी फील हो रहा है, ऐसा उनको अभी रियलाइज़ हो रहा है guys. And now he or she know knows his or her life purpose. उन्हें अभी पता चल चुका है कि उन्हें करना क्या है एंड वो आपके पास आना चाहते हैं गाइस, एक बिग सॉरी के साथ, ठीक है। वो आपके सामने सर झुका के माफ़ी मांगना चाहते हैं जो भी उन्होंने गलत करा है आपके साथ पास्ट में, क्योंकि गाइस ये इंसान जो भी है ना आप इन्हें जानते हो, मुझे ऐसा फील हो रहा है, you know him. और उसे ऐसा लग रहा है कि जो भी उसने आपको कहा या जो भी उसने गलत आपके साथ करा है, वो गलत चाहे माइनर साइड से हो या मेजर साइड से हो, लेकिन उसे अभी पछतावा हो रहा है एंड वो अभी आपके पास आना चाहता है। आपके इस दुख तकलीफ भरे फेज से आपको उभारना चाहता है। इवन वो आपको सपोर्ट भी करना चाहता है या चाहती है, ताकि आप भी एक सेटिस्फाइंग लाइफ को एंजॉय कर पाओ, आप भी खुश रह पाओ। तो गाइस उसका इंटेंशन, पहला इंटेंशन यही है दैट वो आपको खुश देखना चाहता है एंड अपनी गलती का माफ़ी वो आपके सामने आके मांगना चाहता है या मांगना चाहती है। एंड उसका दूसरा रीज़न क्या है, वो आपको बेहद पसंद करता है या करती है गाइस। वो आ, उसके लिए आप एक ऐसे इंसान हो जिसके पास वो इनर ब्यूटी तो है ही, लेकिन आप बहुत ही ज़्यादा हॉट एंड सेक्सी भी हो। एंड ही और she really wants you in their life. वो आपके साथ एक मोमेंट जीना चाहते हैं गाइस, वो एक्सपीरियंस करना चाहते हैं कि अगर आप उनके साथ हो तो उनकी लाइफ कैसी रहेगी। तो आप समझ सकते हो मैं किस हिसाब से बोल रही हूँ वो चीज़ को। तो यहाँ पे लस्टी वाइब्स है गाइस, वो आपको पाना भी चाहते हैं, वो आपको एक्सपीरियंस भी करना चाहते हैं। ये उनका सेकंड इंटेंशन है। और वो जब भी आपके साथ मिलेंगे, कोई मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा या फिर चर्च में मिलेंगे, या फिर गाइस एक ऐसी जगह पे मिलेंगे जहाँ पे भगवान जी का एक स्टैच्यू होगा, एक मूर्त, एक पोस्टर ज़रूर होगा गाइस। और उसके मन में ये भी ख्याल है दैट अगर आप उसे हाँ बोलते हो तो वो आपके साथ शादी करने के लिए भी तैयार है, वो आपके साथ कोर्ट मैरिज करने के लिए भी तैयार है गाइस। तो उसके जो आपके साथ कांटेक्ट करने का रीज़न है, जो कारण है, वो कई सारे कारण हैं, आप जान चुके हो। पहला है दैट वो आपके सामने आके माफ़ी मांगना चाहता है, जो भी उसने आपके साथ करा या जो भी गलत सलत उसने आपके आपको बोला पास्ट में, उसे रियलाइजेशन हो रहा है। ये पहला रीज़न। दूसरा रीज़न है दैट वो आपको सपोर्ट करना चाहता है ताकि आप भी अपने लाइफ में और भी ज़्यादा ग्रो कर पाओ, आपको सक्सेस होते हुए ये इंसान देखना चाहता है। तीसरा, वो आपको बेहद पसंद कर, करता है या करती है गाइस। वो आपके साथ एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहता है या चाहती है कह लो। एंड फोर्थ रीज़न जो है वो है, अगर आप हाँ बोलते हो, अगर आपकी तरफ से हाँ है तो वो आपके साथ शादी भी करना चाहेगा गाइस, ठीक है। अगर फैमिली अगेंस्ट में जाएगी तो फैमिली के अगेंस्ट में जाके आपको भगा के वो आपसे शादी कर सकते हैं, इतनी हिम्मत वो रखते हैं गाइस। तो ये हो गया रीज़न क्यों वो आपको कांटेक्ट करना चाहते हैं। और अभी गाइस मैं कुछ फीचर्स बताऊंगी कि ये बंदा या बंदी कौन है, कैसे दिखते हैं, ठीक है, ताकि आपको पता चल सके अच्छा ये इंसान वो है।
तो गाइस दिखने में ये भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है, खूबसूरत है, हैंडसम या ब्यूटीफुल कह लो। हेल्पिंग नेचर है, हमेशा ये दूसरों की हेल्प करते रहते हैं। कॉन्फिडेंस जैसे कि इनकी आँखों में दिखता है। अननेसेसरी पंगे लेना इनको अच्छा भी लगता है गाइस। हार्ड वर्कर है, अपने करियर को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस है गाइस ये। ज़्यादातर फॉर्मल ड्रेसअप होना इन्हें अच्छा लगता है, ऐसा नहीं है कि कुछ भी पहन के निकल लिया, नहीं। ये हमेशा एक प्रॉपर कलर कलर कॉम्बिनेशन वाला ड्रेस पहनते हैं, जैसे ब्लैक के साथ ब्लू हो गया, समथिंग लाइक that, ठीक है। थोड़ा क्लासी टेस्ट रहेगा इनका और क्लीनिनेस के, के ऊपर इनका थोड़ा ध्यान बहुत ज़्यादा रहता है। दिन में दो बार नहाना जैसे ना, ऐसा इनको पसंद रहेगा गाइस, चाहे ये लड़का हो चाहे ये लड़की हो। एंड नेचर वाइज थोड़ा प्रैक्टिकल एंड लॉजिकल साइड से है, जो भी डिसीजन लेता है ये हमेशा लॉजिकली ही लेते हैं। प्रोटेक्टिव साइड इनका थोड़ा रहेगा आपके लिए। एंड uh, लोग इनकी रेस्पेक्ट बहुत ज़्यादा करते हैं बिकॉज़ ये कुछ ना कुछ जुगाड़ निकाल के ना किसी भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन जो है बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। पैशनेट इंसान है, अपने लाइफ को बहुत ही ज़्यादा जीने का इनको शौक़ है, जैसे कि हर एक दिन को आखिरी दिन समझ के ये बंदा या बंदी जीना पसंद करते हैं। और थोड़ा डोमिनेटिंग एंड कंट्रोलिंग नेचर है गाइस, थोड़ा ज़िद्दी बिगड़ैल इंसान भी कह लो, लेकिन लॉयल है। अगर ये आपके साथ आएगा या आएगी तो साथ निभाएंगे, साथ छोड़ के जाने वाले इंसान ये नहीं है। और मैंने बोला था आप इसे जानते हो, ये आपके दूर के रिश्तेदार हो सकते हैं या फिर आपके फैमिली इनकी फैमिली को जानते हैं, ये फैमिली फ्रेंड हो सकते हैं आपके, या फिर आपके फ्रेंड के फ्रेंड हो सकते हैं या फिर आपके कज़न के फ्रेंड हो सकते हैं, लेकिन आप इन्हें अच्छे से जानते हो गाइस, बहुत अच्छे से जानते हो। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बोला था स्टार्टिंग में इस रीडिंग के कि अंत में मैं आपके सवाल का उत्तर हाँ या ना में दूंगी। तो गाइस आप लोग अपने माइंड में एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को सोच लो, ठीक है। उसके बाद मैं इस कार्ड को रिवील करूंगी एंड उसके बाद आपको आपके सवाल का सही उत्तर पता चल जाएगा हाँ या ना के तहत। तो गाइस आप चाहो तो पॉज भी कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो, आपको आपका सवाल का उत्तर मिल चुका है एंड वो है येस, ठीक है। और गाइस ये था रीडिंग आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरी जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करता है या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। तो गाइस सपोर्ट दिखाओ और मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहेगी। So take care and be safe, love you all, thank you, bye.